Good morning everyone. BA part second में जो हमारा फर्स्ट पेपर है संसाधन भूगोल, उसमें लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को संसाधन भूगोल के परिभाषाओं के बारे में बताया था। विभिन्न भूगोलवेताओं ने संसाधन भूगोल की क्या-क्या परिभाषा दी है। आज इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए संसाधन भूगोल की प्रकृति और उसके विषय क्षेत्र के बारे में हम बात करेंगे कि संसाधन भूगोल की प्रकृति क्या है, क्या-क्या उसके अंतर्गत आता है और संसाधन भूगोल के जो विषय क्षेत्र है उसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो अगर हम सबसे पहले देखें तो संसाधन भूगोल जो है इसमें मनुष्य के लिए जो भी विभिन्न प्राकृतिक और मानवीय तत्व अर्थात संसाधन के जो स्थानिक और क्षेत्रीय अध्ययन है उससे संबंधित है। यानी संसाधन भूगोल जो है वो मानव के लिए विभिन्न प्रकार के जो भी प्राकृतिक और मानवीय तत्व उपयोगी हैं और उनकी उपयोगिता जो है वही उन्हें संसाधन बनाती है। उन संसाधनों के स्थानिक और क्षेत्रीय अध्ययन को हम संसाधन भूगोल के अंतर्गत पढ़ते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसकी प्रकृति की बात करें तो इसको हम निम्न पांच बिंदुओं में विभाजित करके पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं संसाधन भूगोल संसाधनों की स्थानिक भिन्नता का अध्ययन है। इसके अंतर्गत क्या आता है कि जो भूतल के ऊपर विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक और मानवीय संसाधन जो हैं उनका वितरण किस प्रकार का है, उनके भंडार, उनके उत्पादन, उनके उपयोग, समस्याओं, उनके संरक्षण, उनका प्रबंधन आदि में जो भी क्षेत्रीय विभिन्नताएं पाई जाती हैं उन सबका वैज्ञानिक अध्ययन और विश्लेषण संसाधन भूगोल की अंतर्गत हम करते हैं। ठीक है, जैसे अगर हम देखें तो संसाधनों के वितरण में बहुत अधिक असमानताएं पाई जाती हैं, विविधताएं पाई जाती हैं। अगर हम कोयले का जैसे उदाहरण लें तो कोयले का जो वितरण है विश्व में वो सभी भागों में समान रूप से नहीं है, बल्कि कोयला जो है वो कुछ विशिष्ट क्षेत्रों तक ही सीमित है। ठीक है, तो इसी स्थानिक विभिन्नता का आ, की व्याख्या करना संसाधन भूगोल का एक प्रमुख लक्ष्य है। अगर हम इसकी आ, दूसरी आ, इसको देखें, संसाधन भूगोल जो है वो एक संश्लेषणात्मक विज्ञान है। अर्थात संसाधन भूगोल जो है एक और किसी प्रदेश में रहने वाले मानव समाज की भौतिक, सामाजिक और उसकी आर्थिक आवश्यकताओं का आकलन करता है, तो दूसरी ओर विभिन्न क्षेत्रों में विद्यमान मानव के लिए उपयोगी प्राकृतिक और मानव द्वारा निर्मित संसाधन जो हैं विभिन्न, उनकी उपलब्धता का, उनकी भौतिक विशेषताओं का विश्लेषण करता है। ठीक है, तो ये तो बात हुई संसाधन भूगोल की संश्लेषणात्मक उपागम की संश्लेषणात्मक विज्ञान के रूप में जो मानव भूगोल है उसकी, कि एक और तो वो मानव की भौतिक, सामाजिक, आर्थिक आवश्यकताओं का आंकलन करता है, तो दूसरी ओर वो भूतल के ऊपर विश्व में विभिन्न भागों में जो विभिन्न संसाधन उपलब्ध हैं उनकी उपलब्धता और उनकी भौतिक विशेषताओं का वर्णन करता है, उनका विश्लेषण करता है। अगर अब हम इसके प्रकृति के तीसरे इसको देखें पॉइंट को, तो संसाधन भूगोल जो है वो एक गत्यात्मक विज्ञान है। गत्यात्मक विज्ञान है अर्थात किसी तत्व में संसाधनता यानी कि संसाधन होने का गुण जो है वो स्वयं उस संसाधन में उपलब्ध ना हो करके बल्कि उसकी उपयोगिता, मनुष्य के लिए जो उसकी उपयोगिता है उसके अंतर्गत निहित है। ठीक है, जब तक वो संसाधन मानव के लिए उपयोगी नहीं है तब तक वो सिर्फ एक पदार्थ है, संसाधन नहीं है। जैसे ही मनुष्य अपने ज्ञान और तकनीकी विकास के साथ उस पदार्थ को, उस तत्व को उपयोग में लेना प्रारंभ करता है, उसके अपने लिए उपयोगी बनाता है, तभी वो पदार्थ जो है वो संसाधन की श्रेणी के अंतर्गत आने लगता है। तो इस प्रकार ज्ञान और तकनीकी में विकास के साथ साथ नए नए संसाधन जो हैं वो विश्व में भूतल पर प्रकाश में आते हैं और संसाधन भूगोल के अंतर्गत संसाधन भूगोल के विशेष क्षेत्र में देश काल के अनुसार इनका विस्तार जो है उसके बारे में भी हम उस, इसके वितरण के बारे में हम पढ़ते हैं। जैसे जैसे आ, पहले तो क्या था, मानव का जो ज्ञान था, तकनीकी ज्ञान, वो इतनी विकसित अवस्था में नहीं था, तो संसाधन भी कम थे। लेकिन संसाधन कम थे मतलब उनके बारे में मनुष्य को ज्ञान कम था। लेकिन द्वितीय विश्व के बाद तो तीव्र तकनीकी विकास हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप संसाधनों की मात्रा और संसाधनों की संख्या, संसाधन भूगोल की परिधि जो है उसमें बहुत अधिक वृद्धि हुई है, बहुत अधिक विस्तार हुआ है। अब अगर हम संसाधन भूगोल की प्रकृति के अगले पॉइंट पे जाएं तो संसाधन भूगोल आर्थिक भूगोल की एक उपशाखा है। ये मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि पहले क्या था, जो भूगोल है वो दो प्रधान शाखाओं में बटा हुआ था, मानव और मानवीय भूगोल, प्राकृतिक भूगोल। और मानवीय भूगोल जो है उसकी कुछ उपशाखाएं थी जिसमें आर्थिक भूगोल एक प्रमुख थी और आर्थिक भूगोल के अंतर्गत ही संसाधन भूगोल का अध्ययन कर किया जाता था, संसाधनों का अध्ययन किया जाता था। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि संसाधन भूगोल जो है वो आर्थिक भूगोल की एक शाखा होने थी और फिर बाद में उसका एक अलग पृथक से एक स्वतंत्र शाखा के रूप में भी विकास हुआ। लेकिन अगर हम देखें तो जितने भी उद्योग धंधे हैं वो सब संसाधनों पर ही निर्भर है, क्योंकि जो कच्चा माल है उद्योगों को वो इन संसाधनों से ही प्राप्त होता है। तो और जिन विभिन्न संसाधनों के बारे में, उद्योगों के बारे में आर्थिक भूगोल जो है उसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। तो संसाधन भूगोल जो है वो आर्थिक भूगोल की एक उपशाखा रही है, उपशाखा है। आर्थिक भूगोल में ही मृदा, जल, जैव तत्व, विभिन्न खनिज, ऊर्जा के संसाधन आदि प्राकृतिक संसाधनों का, ठीक है, मनुष्य के जो विभिन्न उद्योग धंधे हैं, प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय क्रियाएं जो वो करता है, जैसे इसमें आखेट, मत्स्य पालन, पशुपालन, वनों का उपजों को एकत्रित करना, कृषि कार्य करना, उद्योग, उसके परिवहन, संचार के साधन, व्यापार वाणिज्य, ये सारी जो विभिन्न आर्थिक क्रियाएं हैं जो मनुष्य करता है, इन सब के बारे में आर्थिक भूगोल के अंतर्गत ही अध्ययन किया जाता है। तो इस और आर्थिक भूगोल का एक बहुत महत्वपूर्ण पक्ष है संसाधनों का भौगोलिक विश्लेषण करना, क्योंकि मनुष्य की जितनी भी आर्थिक क्रियाएं हैं वो आ, एक तरह से संसाधनों के ऊपर ही निर्भर करती हैं। तो आर्थिक भूगोल का क्षेत्र जो है वो संसाधन भूगोल से विस्तृत है, किंतु इसका बड़ा भाग जो है वो संसाधनों के अध्ययन और उनके विश्लेषण से संबंधित है। इस प्रकार संसाधन भूगोल जो है वो आर्थिक भूगोल की एक उपशाखा है, ठीक है। अब अगर हम अगले बिंदु पे जाएं तो संसाधन भूगोल एक सामाजिक विज्ञान है। हम ये कह सकते हैं कि संसाधन भूगोल जो है वो एक सामाजिक विज्ञान के रूप में है। आ, इसमें अगर देखें हम तो संसाधन भूगोल जो है उसका केंद्र बिंदु क्या है? संसाधनों का अध्ययन करना। और कोई भी तत्व संसाधन कब बनता है? जब वो मनुष्य के उपयोग में आता है। तो मनुष्य का ज्ञान जो है वही सबसे बड़ा संसाधन है, हम ये कह सकते हैं। हम क्या कह सकते हैं कि मनुष्य का जो ज्ञान है वही सबसे बड़ा संसाधन है और वही दूसरे जो पदार्थ हैं उनको संसाधनों की श्रेणी के अंतर्गत लाता है मन, उपयोग करने के पश्चात। तो प्राकृतिक और मानवीय गुणों जिसमें ज्ञान, तकनीकी विकास, सामाजिक संगठन, सहयोग, सहकारिता, राजनीतिक संगठन, सांस्कृतिक विकास आदि जो हैं इनके फलस्वरूप ही संसाधन जो हैं वो बन पाते हैं। तो सामाजिक गुणों की प्रधानता के कारण संसाधन भूगोल जो है वो सामाजिक विज्ञानों की श्रेणी में भी आता है। इसके द्वारा प्रतिपादित जो नियम है वो यथार्थ विज्ञान की ही भांति वस्तुनिष्ठ होते हैं और यथार्थ होते हैं।
बल्कि सामाजिक विज्ञानों की तरह वे लचीले और परिवर्तनशील भी होते हैं, ना कि वे वस्तुनिष्ठ और यथार्थ नहीं होते, बल्कि वे सामाजिक विज्ञानों की तरह लचीले होते हैं और परिवर्तनशील होते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संसाधन भूगोल जो है वो एक सामाजिक विज्ञान है। तो ये तो बात हुई संसाधन भूगोल की प्रकृति के बारे में, जिसको हमने निम्न पांच बिंदुओं के अंतर्गत देखा। संसाधन भूगोल जो है वो संसाधनों की स्थानिक भिन्नता का अध्ययन है। संसाधन भूगोल एक संश्लेषणात्मक विज्ञान है। संसाधन भूगोल एक गत्यात्मक विज्ञान है। संसाधन भूगोल जो है वो आर्थिक भूगोल की एक उपशाखा है और संसाधन भूगोल जो है वो एक सामाजिक विज्ञान के रूप में है। तो ये सारी इसकी प्रकृति के बारे में चर्चा हुई। अब हम देखते हैं संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र को। ठीक है, भूतल के ऊपर जो विभिन्न प्रकार के संसाधन हैं उनका वितरण, उनका प्रतिरूप, उनका क्षेत्रीय स्तर पर उनके मूल्यांकन, उपयोग, उनका दुरुपयोग, दुरुपयोग होने से जो भी आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय समस्याएं उत्पन्न होती हैं वे सब, उनके समाधान और संसाधनों का संरक्षण और प्रबंधन की जो विभिन्न विधियां हैं और उनका व्यवहारिकता में उपयोग करना, ये सब जो है वो संसाधन भूगोल के अध्ययन के अंतर्गत आता है। अतः हम कह सकते हैं कि संसाधन भूगोल जो है उसका क्षेत्र बहुत अधिक व्यापक है, बहुत अधिक विस्तृत है, जिसको कि हम निम्न वर्गों के अंतर्गत रखते हुए पढ़ सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं संसाधनों की प्रकृति और वर्गीकरण। तो सबसे पहला जो बात आती है संसाधन भूगोल में हम क्या पढ़ते हैं वो है संसाधनों की प्रकृति और उनका वर्गीकरण। तो इसमें अ, संसाधनों को उनकी विशेषताओं के आधार पे, उनके अ, जो अ, संसाधनों के विभिन्न आधार और विभिन्न आधारों के ऊपर संसाधनों को मुख्य रूप से दो वर्गों में बांटते हैं। एक प्राकृतिक संसाधन होते हैं, दूसरे मानवीय संसाधन होते हैं। ठीक है, इनके बारे में हम आगे नेक्स्ट टॉपिक में विस्तृत से चर्चा करेंगे। इसके बाद दूसरा हम देखें प्राकृतिक संसाधन का स्वरूप और क्षेत्रीय वितरण। मैंने वैसे बताया कि प्राकृतिक संसाधनों में कौन से संसाधन आते हैं जो हमें प्रकृति के द्वारा प्रदान किए जाते हैं, जैसे भूमि, मिट्टी, जल, खनिज पदार्थ, विभिन्न शक्ति के संसाधन और ये ऊर्जा के संसाधन, जो शक्ति के संसाधन है वही, फिर विभिन्न प्रकार के जो खनिज पदार्थ हैं उनका वितरण, ये सब जो खनिज संसाधन प्रकृति के द्वारा हमें प्रदान किए जाते हैं, इन सब की विशेषताओं के बारे में, इनके क्षेत्रीय वितरण के बारे में, इनके उत्पादन, इनके उपयोग और इनके संरक्षण के बारे में संसाधन भूगोल के अंतर्गत विस्तृत रूप से पढ़ा जाता है, विस्तृत रूप से उसके अध्ययन क्षेत्र में आता है ये। अब अगर हम तीसरा वो देखें इसका बाद वह तो मानवीय संसाधन का स्वरूप और क्षेत्रीय विकास।
क्षेत्रीय वितरण अर्थात इसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? जनसंख्या। मानव संसाधन क्या है? मनुष्य खुद एक संसाधन के रूप में है, उसका ज्ञान जो है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हम जनसंख्या की वृद्धि, वितरण, मनुष्य की छांट की जो प्रवृत्ति है वो, संस्कृति, उसके कौशल आदि का अध्ययन जो है विस्तृत रूप से हम इसके अंतर्गत करते हैं। उसके राजनीतिक संगठन जो हैं, मनुष्य के जो प्रौद्योगिकी है, उसका तकनीकी ज्ञान जो है, वो सब इसके अंतर्गत ही आता है। अब अगर हम नेक्स्ट इसमें देखें तो प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों की उपस्थिति और विकास स्तर के अनुसार संसाधन प्रदेशों का निर्धारण और उनका अध्ययन। मतलब कि जो विभिन्न भागों में, विभिन्न क्षेत्रों में प्राकृतिक और मानवीय संसाधन जो होते हैं उनकी उपलब्धता अलग-अलग होती है, ठीक है, उनके विकास का स्तर अलग-अलग होता है। तो इन संसाधनों की उपस्थिति, उपलब्धता और इनके विकास के स्तर के आधार पे विश्व को कुछ संसाधन प्रदेशों में बांटा जाता है। उन संसाधन प्रदेशों का निर्धारण करना, उनके अध्ययन करना भी संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। और नेक्स्ट है इसमें संसाधनों के दुरुपयोग जन्य समस्याएं, संरक्षण, प्रबंधन और उनका नियोजन, ठीक है। अब मनुष्य जो है वो अपने तीव्र विकास, तकनीकी विकास के आधार पे, अपने ज्ञान के आधार पे वो संसाधनों का अंधाधुंध तरीके से उपयोग करता है। उपयोग ना कहकर हम ये कहें दुरुपयोग करता है। जब आवश्यकता से अधिक किसी चीज़ का उपयोग किया जाता है तो वो दुरुपयोग में परिवर्तित हो जाता है। तो उससे क्या होता है, बहुत विभिन्न प्रकार की समस्याएं जो हैं वो उत्पन्न हो जाती हैं। बहुत से संसाधन जो हैं वो समाप्यता के कगार पे पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से जो समस्याएं उत्पन्न होती हैं संसाधनों के अति दोहन की वजह से, विभिन्न प्रकार की सामाजिक, आर्थिक, पर्यावरण से संबंधित समस्याएं जो उत्पन्न होती हैं उनके बारे में अध्ययन करना और किस प्रकार से जो विलुप्त होते संसाधन हैं इनको संरक्षित किया जा सके, इनको बचाया जा सके, किस प्रकार इनका प्रबंधन किया जाए और किस प्रकार से नियोजन किया जाए, इन सब के बारे में भी संसाधन भूगोल के अंतर्गत पढ़ा जाता है, संसाधन भूगोल के विषय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो ये तो हमारी बात हुई संसाधन भूगोल की प्रकृति और विषय क्षेत्र के बारे में। तो इस प्रकार से ये वाला जो टॉपिक है हमारा संसाधन भूगोल की भी परिभाषाएं, उसके प्रकृति और विषय क्षेत्र, ये पूरा होता है। I hope आप सबको ये टॉपिक समझ में आया होगा अच्छे से। Thank you, stay safe, stay happy.